यह देखिए यह मैंने साबूत दाना दो घंटे के लिए पिखो के रखा था यह ऐसे अलग-अलग सॉप्ट हो गया यह भी मैं हरी मिर्च काट लूँगी और मैं इसका भी साबूत दाना वड़ा के लिए इसकी तैयारी करते हैं मैं आपको दिखा दिया से मैंने क्याट्य डाला है कि मैंने इसमें दो हरी मिर्च डाल दी अब मैं थोड़ा सा हरा धनिया डालूँगी अब इसमें आलू मिक्स करते हैं अब इसमें ड्राइ पाउड़र्स जीलाउ यह फिर से जीलाख यूजवदी सुझे सिता यह द्निया गद्दिं खुच में दी कमिल के और भालूड़ करना शुड़ सुट में चेयरा भावाभरा क्यावा इसमें ते टेस्झे सिपनिया पावडर्र मैं लोगया मैं वित्स अब इसको मैश करते हैं यह मैने मूमफली पीसी है भून के भूनी हुई ही डालना है यह तो कच्छा टेस्ट आता है अभी मूमफली पाउडर डाल दूँगे इसमें और खटे पन के लिए थोड़ से लेमन जूस आपके पास अगर अमचूर पाउडर हो तो वह भी डाल सकते हैं पर मेरे पास फिलाल अमचूर पाउडर नहीं था इसलिए मैंने लेमन जूस डालाया और इसको डालने के बाद अब आप इसको अच्छे से मिक्स कर लीज़े हैं मकाप टेस्ट कर लेना खम जादा जो भी आप खाते हैं उसके वार्डिंग आप इसमें डाल सकते हैं अगर आपको प्रॉब्रम हो तो आप थोड़ा सबने घी लगा लीजी अगर देखिए यह आटे की तरह हमारा बन के तुर्डी हो गया अब हम इसका वड़ा बनाते हैं अब इस तरीके से शेप का इसे बना लें और ऐसे ट्राई कर लें अब इस तरी से बनके तयार है अब इस पर थोड़ा साथ चाट मसाला स्प्रिंकल कर दोएं अब यह हमारा बड़ा तयार है अब माईक्णी से बना अब बना अब हमारा बड़ा तो जड़ा माईक्णी तरी कर दोएं